हेलो दोस्तों, विशिष्ट शॉर्ट हैंड चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि नई नई डिक्टेशन आप सभी तक जल्दी जल्दी पहुंच सकें और जल्दी से जल्दी आप सिलेक्शन पा सकें।
स्टार्ट। भाषा, नस्ल, रीति रिवाज, मान्यताएँ, धर्म, जाति के आधार पर ऐसे अल्पसंख्यकों की कुछ न कुछ मौजूदगी रहती ही है। इसका मतलब यह नहीं है कि अल्पसंख्यक आबादी को बहुसंख्यक सहन करने की स्थिति में न हो। अगर ऐसा है तो वह वास्तविक लोकतंत्र के बजाय छद्म लोकतंत्र है। लोकतंत्र तो सहिष्णुता, शांति और सौहार्द का पर्याय है, जो सह अस्तित्व की संकल्पना को पुष्ट करता है। यही कारण है कि सबसे लोकप्रिय शासन पद्धति में से एक लोकतंत्र है। दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि एशिया और अफ्रीका के जिन देशों ने औपनिवेशिक शासन से मुक्ति पाई, वहाँ लोकतंत्र को अपनाया तो गया, लेकिन उसे वास्तविक अर्थों में आत्मसात नहीं किया जा सका। यह सोचने का विषय है कि वास्तविक लोकतंत्र के अनुकूल परिवेश के निर्माण के लिए क्या करने की ज़रूरत है। साथ ही यह समय की मांग है और भारत सहित समूचे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए भी बांग्लादेश पर दबाव बनाने का भी है कि वहाँ हिंदुओं सहित अन्य अल्पसंख्यक के उत्पीड़न पर तत्काल विराम लगे। पूर्व में महामारी से लड़ते लड़ते हम सूचना महामारी की चपेट में आ चुके हैं। शिक्षा, प्रौद्योगिकी, मीडिया तथा अन्य सभी क्षेत्रों में डिजिटलाइजेशन ने शारीरिक, भावनात्मक व सामाजिक विकास की दिशा और दशा को बदल कर रख दिया है। प्रत्येक क्षेत्र में बढ़ती कनेक्टिविटी के साथ ही आभासी दुनिया के संयोजन ने भौतिक बाधाओं को दूर कर दिया है। व्यापक नीति व नियम के अभाव में डिजिटल प्लेटफार्म अपनी शर्तों पर काम कर रहे हैं। अपनी लाभप्रद स्थितियों को बनाए रखते हुए स्व विनियमित रहना चाहते हैं। आज का युग डिजिटल साक्षात्कार का है। इंटरनेट तथा तकनीक के माध्यम से सभी चीज़ों को पढ़ना, लिखना व समझना सरल प्रतीत होता है। शहरी क्षेत्रों में न सिर्फ़ युवा बल्कि बालक व वृद्ध भी अधिकांश समय इंटरनेट पर व्यतीत करते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में भी इंटरनेट के प्रयोग से डिजिटल क्रांति ने शिक्षण कार्यों में गहरी पैठ बना ली है। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सूचनाओं व जानकारियों का अपार भंडार महज कुछ क्लिक पर सहज ही उपलब्ध हो जाता है। डिजिटलाइजेशन के सरल सहज प्रयोग से विभिन्न समस्याओं का भी प्रादुर्भाव हुआ है। इंटरनेट पर उपलब्ध तथ्यों की प्रामाणिकता तथा विश्वसनीयता को जाने व परखे बिना ही उनका प्रेषण विभिन्न समस्याओं व मतभेद की स्थिति को उत्पन्न करता है। तकनीक के उपयोग का आनंद लेने के साथ ही उसके उचित उपयोग के प्रति अपने दायित्वों को समझना भी अत्यंत आवश्यक है। स्टॉप।